हलो फ्रेंस कैसे हैं आप सब और वेलकम टू माई चैनल अंजू जादन तो फ्रेंस अगर आप छोटे छोटे बिजनेस करके लाको रुपए घर वेटे कमाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे लाल बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब करें और बेल आइपोन दबाएं और शा क्लिक कैसे की जाती है तो इन सभी की जानकारी आज हम आपको बताने वाले हैं तो गिलोए को पैचानकर अभी लोग लाको रुपए कमा रहे हैं वो भी बिना पैसा लगाए क्योंकि गिलोए का उत्पादन खेती करके तो होता ही है और बहुत से गाउं और जंगलों में ला लाको लोग जो हैं वो उप्योग में लाकर कई बीमारियों से चुटकारा पा रहे हैं गिलोए देखने में लगवक पान के पत्ते की तरह से होती है और यह लता के रूप में उगती है और बढ़ती है गिलोए के पत्ते पतले हरे और दिल के आकार के होती हैं और तनों को मस पर इसमें चिपचपा द्रब्वी निकलता है गाउं और सहरों में जिन औसदी पौदों की खेती की जा रही है उनमें गिलोई सबसे आ गया है और खेती के लिए लोगों ने गिलोई को अपने आसपास की जो परियात भूम है उसी पर उनने ओगा दिया है चूंकि गिलोई ए यह एक रामबाड दवा है और लोग भी अब ऐलोपेथी दवाईयों से तंग आ गए हैं ऐसे में लोग बीमारियों से पूरी तर निजात पाना चाहते हैं और इसमें गिलोई उनकी सबसे ज़्यादा मदद करती है इस पर राश्टी और उसदी यह पादा बोर्ड की तरफ को लाखों और करोणों का मालिक बना सकती है क्योंकि गिलोई का दवाई बनाने में बहुत ही जादा इस्तिमाल होता है गिलोई अंतर राश्टी बाजार में बहुत ही जादा मैगी बिखती है गिलोई से सीरप गोलिया और कही तरह की भस्म भी बनाई जाती है जो हमारे सरी के लिए बहुत ही जादा फायदे बंद हैं गिलोई मानव सरीर में गिरते प्लेट लेट को बढ़ाने में बहुत ही जादा मददगार है जब भी किसी को बुखार या कमजोरी आती है तो उस समय गिलोई का सेवन करने से सरीर में शक्तिका संचार भी होता है और सरीर एक नई उर्जा से भी भर जाता है और यह सरीर की इम्मूनिटी को भी बढ़ाती है जिससे जो आज कोरोना जैसी महामारी फैली हुई है उसमें इससे बहुत ही जाद है मदद मिल रही है गिलोई की खेती के लिए तनों की कटाई जून से जुलाई के दौरान की जाती है और पौद जाती है इस पौदे को उगाने के लिए बीज का भी उपयोग किया जाता है तो बोबाई से पहले बीज को अंकुरंड के लिए 24 घंटे तक पानी में भिगोया जाता है और यह बीज मई से जुलाई के दौरान पौली बैग में भी बोई जाती है एक हैक्टेयर भूम में प बहुत अच्छा हो जाएगा और पौदर उपड के लिए तने की कटिंग को सीधे ही खेत में बोया जाता है और अच्छे उपज के लिए कटिंग को तीन मीटर की दूरी पर लगाना सही माना जाता है उगाने के लिए पौदे को लकडी की कपचियों के सहारी की भी जरूरत होती है या जाड़ी या पीड उगाने से भी पौदों को सहारा मिल जाता है कलम लगाने के लिए प्रते अक्ट या जमीन की जो खरपतवार को हटा कर 75 किलो नाइट्रोजन के साथ 10 टन औरवरक के साथ मिट्टी तेयार की जाती है और औरवरक के लिए आप गोवर की खाद भी ले सकते हैं उससे भी बहुत अच्छी उपज होगी और अच्छी बड़त के लिए करीब 2-3 वार निराई और गुड़ाई की इसमें जरूरत होती है बार वार निराई और गुड़ाई करके कतारों में पोधों के बीच की दूरी को खरपतवार से मुक्त रखना चाहिए य और जब यह 2-5 संटीमीटर से अधिक व्यास की हो जाती है तब इसकी कटाई की जाती है और कटाई करते समय जड़के जो पास का हिस्सा होता है वो फिर से बढ़ने के लिए छोड़ दिया जाता है तने को साबदानी पूरवक छोटे टुकड़ों में काटें और चाया में सुखाएं इसे जूट के बोरों में रखकर ठंडे और हवादार भंडार गोदामों में रखा जाता है अब फ्रेंटस इसकी जो पैदावार है वो देख लेते हैं कि कितनी होती है तो पौदों से करीब दो बरसों में प्रत हेक्टेल पंद्रे सो किलो ताजा तने की उपज होती है और जिसका सूखने के बाद जो बजन होता है वो 300 किलो रह जाता है अब गिलोई के पत्ते को भी आप चाहें तो गिलोई का पावडर बना के भी बेच सकते हैं क्योंकि इसकी भी मार्केट में बहुत जादा डिमांड है और सूखा हुआ जो तना होता है उसको आप बहुत सारी जो फार्मेसिस्ट कंपनियां होती है जो दवाईयां बना रही है जो आयरवेदे कंपनियां होती है जैसे चबन प्रास बगरा जो बनाती है उनको आप इनको सेल कर सकते हैं तो फ्रेंट्स मैं ग्लोई के खेती का इसलिए बता रही हूँ यह काफी अच्छी है इसमें लागत भी बहुत कम लगती है अब इस्टार्टिंग में आप अगर करना चाहते हैं तो आपकी जो खेतों के पास आसपास जो अनियूटलाइज जगह होती है आपके घरों के आसप ऐसे होती है जिसका आप यूज नहीं कर रहे होती है कि बहुत कि ISO कीड़ेंने लगते एंगी तो इस तरह ऐसे दवाई के खाद के कीट ना सकते यह सारे खर्चे आपके इसमें बच जाते हैं यानि आपकी बचत भी होगी और ऐसे माली जी आप फिरी में ही आप इस खेती को लगा कर काफी अच्छी इंकम भी कर सकते हैं अब फेंड्स आप इसकी खेती करते हैं और साल दो साल बाद आपकी इसका प्रोडक्शन बो निकालते हैं तो इसको आप आइरवेदिक कंपनिया जो होते हैं जैसे दवाईयां सीरफ बगएर जो कंपनियां बना रही हैं उनको आप सेल कर दें अब सेल करने सी यह होगा ओसती पादब बोड में आपको रिजिस्टीरिशन कराना है अगर आपको नहीं पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं तो हम आपको इसकी इनफॉर्मिशन देंगे कि इसमें आपको किस तरह से रजिस्टीरिशन कराना है अब ये सारी information है आपको time से मिलती रहे तो आप video के नीचे जो लाल बटन है उसको click करके subscribe कर दें और bell icon दबाएं जिससे आपको time for information भी मिलेगी तो friends आज के लिए बस इतना ही मिलती है next video में नई information के साथ तो आप हमारी videos को ज़्यादर से ज़्यादर like करें और subscribe करके bell icon have a nice day